जय हिंद। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि यूपी पुलिस का नोटिफिकेशन जो है कल रात में आ गया था, यानी यूपी police constable की भर्तियां आपकी जो भर्तियों का टेंडर है उसको जारी करने का मतलब नोटिफिकेशन आ गया है और वो जो टेंडर जारी किया जाएगा वो 27 जनवरी के पहले पहले मतलब फिक्स कर दिया जाएगा किस कौन सी कंपनी आपका एग्जाम कराएगी। यानी कि 27 जनवरी के बाद आप समझ लीजिए फरवरी में आपके फॉर्म वॉर्म की सारी प्रोसीजर कंप्लीट हो जाएगा और आपका मार्च में एग्जाम का बिल्कुल 99% उम्मीद है कि मार्च में आपका एग्जाम ये करा लेगी। सबसे बड़ी खास बात यह मैं आपकी इसमें एग्जाम के बारे में जानकारी दे देता हूं कि आपका एग्जाम कैसे कैसे क्या होने वाला है। तो सबसे पहली बात जो इस एग्जाम की है ना, ये आपका जो एग्जाम है ऑफलाइन होने वाला है और ये यदि ऑफलाइन एग्जाम होगा ना तो समझ लीजिए कि आपको इसमें ज्यादा दिन नहीं लग रहा, सिर्फ एक दिन में आपका एग्जाम होगा और ये एग्जाम आपका चार पालियों में होगा, यानी कि चार शिफ्टों में आपका ये एग्जाम होने वाला है। तो दोस्तों यहां पर देखिए आपको मैथ मैथ और रीजनिंग में सबसे ज्यादा मतलब दिक्कत होगी, यही आपका मैथ और रीजनिंग इसको डिसाइड करेगा कि आप यूपी पुलिस में कि आप मतलब फिजिकल के लिए एलिजिबल हैं कि नहीं है। क्योंकि देखिए यहां पर 18 से 20 लाख फॉर्म भरे जाने हैं, जिसमें फिजिकल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए सिर्फ आपके 85 से 90 हजार लोगों को लिया जाना है, आयोग ने साफ साफ बता दिया है। यानी कि आपके जो 18 से 20 लाख फॉर्म भरे जाएंगे उनमें से 18 लाख तो लड़के बेकार हैं, सिर्फ 1 लाख लड़कों को उनको लेना है। तो यदि आप इस मेरिट में आना चाहते हो तो आपके लिए मैथ और रीजनिंग बहुत जरूरी है। तो आप यदि मैथ बहुत बेहतरीन शानदार तरीके से पढ़ना चाहते हैं और पूरे में पूरे मैथ के क्वेश्चन हल करना चाहते हैं तो आप कमेंट करके बताइए आप फ्री बैच कितना बजे पढ़ना चाहते हैं, उतने बजे आपके लिए लाइव बैच स्टार्ट करूंगा और पूरे यूट्यूब में धमाल मचा दूंगा, सबसे बेहतर तरीके से आपको मैथ पढ़ाऊंगा। आप देखिएगा मेरे चैनल पर जाकर, आपको इसका कोई चार्ज नहीं देना होगा, पूरी लिए आपके लिए सब कुछ फ्री में है। तो आप बस क्या कहते हैं मेरे चैनल Taiyari Plus जिसको देख रहे हैं इसको आप सब्सक्राइब करिए और कमेंट करके बताइए आप कितने बजे यूपी पुलिस की मैथ पढ़ना चाहते हैं। पूरी मैथ फ्री में पढ़ा दूंगा, सिर्फ और सिर्फ 45 दिन में पूरी करा दूंगा। इसके बाद जो भी कंपनी आपका टेंडर लेगी ना, वो जितने भी एग्जाम कराई होगी उन सारे एग्जामों का एनालिसिस करके फिर आपको बताऊंगा कि कैसे कैसे आपके क्वेश्चन आएंगे एग्जाम में। तो उस टाइप के सारे क्वेश्चन आपके जितना भी 10 से 15 दिन का टाइम बचेगा सारे टाइप के आपको क्वेश्चन करा दूंगा कि आप एग्जाम में जाओ और धुआं धुआं करके चले आओ मैथ में। क्योंकि देखिए इसमें हिंदी आप देखिए इंडिया में रह रहे हैं तो हिंदी में जो हिंदी के देखिए सैंतीस क्वेश्चन आना है। हिंदी के यदि मैं आपको देखिए बताऊं तो देखिए मैं यदि पेपर पैटर्न बताऊं तो हिंदी के आपके सैंतीस क्वेश्चन आना है। इसके बाद जीके जीएस के जो है आपके अड़तीस क्वेश्चन आना है। इसके बाद आपके जो रीजनिंग के हैं ना वो लगभग 50 से 55 क्वेश्चन आना है और मैथ के जो है आपके 20 से 25 क्वेश्चन आना है। तो जो मेजर रोल प्ले करते हैं ना ये तो देखिए सब कोई हल कर लेता है, क्योंकि हिंदी इंडिया में है तो सब कोई लगभग 30-32 क्वेश्चन आराम से सही करता है इसमें, और जीके जी ऐसे ही 25-26 लड़के आराम से क्वेश्चन सही करते हैं। मेन दिक्कत आती है यदि रीजनिंग आप अच्छे से नहीं तैयारी करेंगे ना तो आप देखिए ये आपको फंसा देगा, और यदि ये फंस गए ना तो फिर आपका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। तो मैथ और रीजनिंग आपको बहुत बेहतर करना है। मैथ की तो आप बिल्कुल भी चिंता छोड़ दीजिए, आपको पूरी मैथ बिल्कुल बेहतरीन शानदार तरीके से कवर करा दूंगा। अब देखिए आयोग ने एक जो मेन मुख्य इंपॉर्टेंट बात बताई है, वो आयोग ने कहा है कि जो भी कंपनी टेंडर लेगी ना उसको 5000 क्वेश्चन पेपर मतलब क्वेश्चन बना के देना होगा। इन 5000 जो क्वेश्चन मिलेंगे ना, इस 5000 क्वेश्चन में आपके 12 पेपर के सेट तैयार करना है। कितने सेट तैयार करना है? 12 पेपर के सेट तैयार करना है। इसमें से 4 पेपर जो आपको मिलेंगे, क्योंकि 4 पालियों में आपका एग्जाम होना है, तो 4 पेपर मिलेंगे, 8 पेपर ऐसे ही रखे रहेंगे, वो किसी इसलिए अब 12 बनाए जाएंगे कि कोई इसमें जो नकल वकल का है कोई भी ऐसा सिस्टम ना हो पाए। और देखिए जो यूपी पुलिस है ना, ये इनका खुद का प्रिंटिंग प्रेस है, तो ये सारे पेपर खुद छापेंगे, तो आपको इसमें मतलब पेपर आउट आउट होने वाली पूरी समस्या खत्म है। अब देखिए यदि 5000 आयोग पेपर बना के देगा, जो कंपनी लेगी 5000 क्वेश्चन बना के देंगे, तो देखिए हर एक क्वेश्चन के हर एक सब्जेक्ट के लगभग 1250 क्वेश्चन होते हैं। अब 1250 क्वेश्चन में ये आपके कितने, यदि 12 सेट बनना है तो यदि एक के हम लोग औसत 40 क्वेश्चन मान लें तो 12 चौको 48, यानी कि लगभग आधे से ज्यादा क्वेश्चन तो वो आपके एक सब्जेक्ट के पेपर में ही बना के दे दिए जाएंगे। तो देखिए क्या है, आपको इसमें बिल्कुल चिंता नहीं करनी है, मतलब बहुत बेहतरीन शानदार तरीके से होगा। और देखिए आप जो कुछ लोग आपको बताएं ना कि मतलब चुनाव है ये लेट आउट होगा, आप दोस्तों मेरा यकीन करिए किसी के ऐसे बहकावे में ना आइएगा, नहीं तो आप देखिए इतने दिनों बाद भर्ती निकली है और आप इस भर्ती से हाथ धो बैठेंगे। तो आपको कल से ही तैयारी पर लग जाना है। आप सभी लोग कमेंट करके बताइए, तो सोमवार से मैं बैच स्टार्ट कर दूंगा, बेहतरीन शानदार तरीके से आपको मैथ पढ़ा दूंगा। देखिए क्योंकि ऑफलाइन एग्जाम है, एक दिन में एग्जाम खत्म हो जाना है, एक दिन में। लेकिन हाँ ये नॉर्मलाइजेशन होगा, आप इसके लिए बिल्कुल भी चिंता ना करें, नॉर्मलाइजेशन आपका होगा क्योंकि 4 शिफ्ट में एग्जाम होना है, तो चारों शिफ्टों का मिला करके फिर नॉर्मलाइजेशन होगा, इसके बाद फिर आपका नंबर बनेगा। लेकिन देखो ये दोस्तों आपका मतलब मार्च में लगभग 100% आपका एग्जाम हो जाएगा, तो आप सोच सकते हैं कितना टाइम है आपके पास। तो आपको आज से ही बेहतरीन शानदार तरीके से पढ़ाई पे लग जाना है, क्योंकि ऐसा मौका आपको बार-बार नहीं आएगा। क्योंकि इस साल आपके लिए देखिए जर्नल वालों के लिए जो एज है ना वो 23 साल है। इसके अलावा यदि कोई भी आपके पास सर्टिफिकेट है, चाहे ईडब्ल्यूएस का हो, चाहे ओबीसी का हो, चाहे एससी का हो, चाहे एसटी का हो, कोई भी सर्टिफिकेट है आपको उसमें 5 साल की छूट मिलेगी। यानी कि आपकी एज कितनी हो जाएगी, 28 साल हो जाएगी। और जब 28 साल हो जाएगी ना तो इस बार बहुत बम्पर लोग फॉर्म भरने वाले हैं। तो आप सभी लोग तैयारी में लग जाइए।
कमेंट करके बताइए आपको मैथ का कितने बजे बैच चाहिए, पूरी चीजें फ्री में पढ़ाऊंगा, आपको एक भी रुपया चार्ज नहीं देना। बस चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और अपने यार दोस्त और चाहने वालों के साथ शेयर करना है। बस आपके लिए बिल्कुल जी तोड़ मेहनत कर दूंगा। आप यदि आपका एक बैच में काम नहीं चलेगा ना, दो बैच पढ़ाऊंगा, लेकिन आपको पूरी मैथ सिखा के मानूंगा और जितने भी क्वेश्चन आपके मैथ में आएंगे 20 से 25 पूरे में पूरे हल करने की गारंटी होगी। इस बात को मैं आपको 110% रिटर्न में गारंटी दे सकता हूं। बस आप मेरे साथ बने रहिए सिर्फ 45 दिन, ठीक है। तो सभी लोग कमेंट करके बताएं कितने बजे आपको बैच चाहिए। बाकी जैसी पेपर का मतलब जैसी फॉर्म भरने का नोटिफिकेशन आता है मैं आपको सारी जानकारी देता हूं, ठीक है। आपको अभी को सभी को पता है कि 26,210 आपकी constable की भर्तियां हैं और 172 आपकी फायरमैन की वैकेंसियां हैं, तो टोटल 26,382 वैकेंसियां हैं। और बाकी अभी इसमें ज्यादा कोई जानकारी नहीं है, तो मतलब फॉर्म वॉर्म की तो आपको मेन मेन चीज बता दिया कि आपका देखिए एज कितनी होगी, 28 साल होगी, मतलब कोई भी सर्टिफिकेट है नॉर्मल लोगों के लिए 23 साल, मतलब जनरल लोगों के लिए। बाकी आपको पेपर पैटर्न में कोई बदलाव नहीं होना, आप बिल्कुल चिंता ना करें। तो सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और कमेंट करके बताएंगे कितने बजे बैच पढ़ना है, ठीक है। अब मिलेंगे आपको अगले नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए। एक बात, एक रूल आप हमेशा सभी लोग अपनी लाइफ में बनाइए कि यदि आपको लाइफ में कभी कोई प्रॉब्लम आए तो आप उस प्रॉब्लम को लेकर परेशान नहीं होंगे, आप इस बात को लेकर के परेशान होंगे कि आपको उस प्रॉब्लम का समाधान कैसे निकले, आप उस प्रॉब्लम से बाहर कैसे आए। यदि आपने ये रूल आप लाइफ में अप्लाई कर लिया, आप लाइफ में बहुत सक्सेसफुल इंसान बनेंगे और आसमान की ऊंचाइयों को छुएंगे। ये बात आप मेरी लिख करके नोट कर लीजिए कहीं पर भी और आप अप्लाई करके देखिए, सिर्फ एक साल आपको उसका रिजल्ट दिख जाएगा, ठीक है। तो bye bye, take care, thank you.